यह ट्रेन ओवर टेक्ट अ मैन गोइंग अलोंग दा रेल्वे ट्रेक एड़ दा स्पीड आप 6 किलो मेटर पर आवर इन 10 सेकंड इव दा लेंथ अफ दे ट्रेन अब देखे ट्रेन 200 मीटर किया है उसकी स्पीड नहीं गिवन है समझ रहे हैं और मैन 10 सेकंड में इस ट्रेन को पार कर देता है ट्रेन भी चल रही है मैं भी चल रहा है मैन 10 सेकंड में इस ट्रेन को क्रास कर देता है दोनों की डिरेक्शन सेम है ट्रेन भी इस डिरेक्शं में जारी है मैन भी इस डेक्शन में जा रिया ह यह तो हमारा फॉर्मुला होता है distraction students is forward to speed into time इसी का यूज करेंगे तो देखे डिस्टेंस आदमी की कोई चोडाई नहीं होती है जीरो मान ली जाती है ट्रेन की चोडाई 200 मीटर है 200 मीटर ट्रेन लंबी है तो इस पूरे प्रॉसेस में जो डिस्टेंस कवर हो रहा है वो ट्रेन की कवर हो रही है तो डिस्टेंस ट्रेन की कवर हो रही है 200 मीटर equal to relative speed देखिए दोनों same direction में है तो relative speed इसकी same अगर दोनों same direction में तो minus होती है relative speed और train हमें पता ही है कि ज़्यादा speed से होगी तो x-6 कर देंगे और x km per hour हमने train की speed मानी है और man की speed 6 km per hour है तो x-6 क्योंकि ये km per hour है इसलिए हम इसे meter per second में convert करने के लिए 5 by 18 से multiply करेंगे तो ये हमारी हो गए speed into time time हमारा seconds में है seconds में इसलिए हमने इसको meter per second में convert करने के लिए 5 by 18 से multiply किया है अब देखिए ये 10 हो गया अब इसे हम solve करेंगे तो x is equal to 78 आएगा और x हमने माना था km per hour में इसलिए हमारा answer भी आ रहा है 78 km per hour इस तरह से हम इस question को solve करेंगे okay friends झाल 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 झाल